नमस्कार दोस्तों, PSCADDA के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर रिसेंटली हम बात करें तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा आठ कीर्ति और उनतीस शौर्य चक्र जो है प्रदान किए गए हैं, जो भारतीय सैनिक कुछ मरणोपरांत हैं और कुछ जो है जीवित हैं, उनको भी ये प्रदान जो है पुरस्कार जो है प्रदान किए गए हैं। तो आज के लेक्चर में हम जानने वाले हैं कि वीरता के लिए कौन-कौन से सैनिक पुरस्कार और सम्मान दिए जाते हैं, किसको दिए जाते हैं, क्यों दिए जाते हैं, कितने दिए जाते हैं, कब स्थापित हुआ था और आज रिसेंटली जो है किस किस को ये पुरस्कार जो है दिए गए हैं, उस बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो वीरता पुरस्कार हैं, जिनको हम सैनिक पुरस्कार भी कह सकते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। दो प्रकार के कैसे होते हैं? तो एक होते हैं जिनको हम कहते हैं कि युद्ध काल के पुरस्कार हैं और एक होते हैं जो होते हैं शांति काल के। यानी कि एक ऐसे पुरस्कार होते हैं जो युद्ध के समय दिए जाते हैं और एक ऐसे पुरस्कार होते हैं जो शांति के समय जो है दिए जाते हैं। शांति काल यानी कि अभी किसी देश के साथ कोई झगड़ा नहीं चल रहा है, कोई युद्ध नहीं चल रहा है, तो अभी कौन से पुरस्कार दिए जाएंगे? शांति काल के पुरस्कार दिए जाएंगे। और जब युद्ध का समय होता है, युद्ध में कोई सैनिक शहीद होता है या वीरता का प्रदर्शन करता है या अपनी शूरता को दर्शाता है, तो उसको जो है युद्ध काल के पुरस्कार दिए जाते हैं। अगर हम बात करें कि युद्ध काल और शांति काल में कौन-कौन से पुरस्कार हैं, तो दोनों तरफ जो है तीन-तीन पुरस्कार हैं। जैसे कि एक पुरस्कार का नाम है जिसे हम कहते हैं महावीर सॉरी परमवीर चक्र। एक पुरस्कार को हम क्या कहते हैं? परमवीर चक्र। ये कब दिया जाता है? तो ये युद्ध काल का सर्वोच्च पुरस्कार है। और ये किसको दिया जाता है? तो ये जितने भी सैनिक होते हैं जो युद्ध में अच्छा प्रदर्शन करते हैं, शूरता प्रदर्शित करते हैं, अदम्य साहस को दर्शाते हैं, ऐसे सैनिकों को परमवीर चक्र जो है प्रदान किया जाता है। अभी तक भारत में इक्कीस सैनिकों को परमवीर चक्र जो है प्रदान किया गया है। इक्कीस सैनिकों को अभी तक जो है परमवीर चक्र दिया गया है। ये सर्वोच्च पुरस्कार होता है भारत में युद्ध काल का। उसके बाद अगर हम बात करें तो दूसरा पुरस्कार होता है जिसको हम कहते हैं महावीर चक्र। तो महावीर चक्र किसे देते हैं? तो युद्ध काल में अच्छा प्रदर्शन करने वाले सैनिक और असैनिक, जो सैनिक भी हैं असैनिक भी हैं, इन दोनों को परमवीर चक्र सॉरी महावीर चक्र जो है प्रदान किया जा सकता है। और ये भी अदम्य साहस दिखाने वाले सैनिक को, वीरता का प्रदर्शन करने वाले सैनिक को दिए जाते हैं। तीसरा जो चक्र या पुरस्कार इसमें दिया जाता है वो होता है वीर चक्र। और वीर चक्र किसे दिया जाता है? तो जो सैन्य बल है यानी कि सशस्त्र सैनिक, और उसके अलावा अगर हम बात करें तो जो रिजर्व यानी कि हम कह सकते हैं कि आरक्षित सैनिक जो होते हैं, इनमें से किसी को भी जो है वीर चक्र दिया जा सकता है और ये भी युद्ध काल का एक पुरस्कार होता है।
उसके बाद अगर हम बात करें शांति काल की, तो शांति काल का सर्वोच्च पुरस्कार और सैनिकों में सर्वोच्च पुरस्कार होता है अशोक चक्र। इसको क्या कहते हैं? अशोक चक्र। अशोक चक्र शांति काल का सर्वोच्च पुरस्कार होता है और इसकी स्थापना जो है 1952 में, उन्नीस सौ बावन में की गई थी। ठीक है, ये भी आप लोगों को याद रखना है कि इसकी स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ बावन में अशोक चक्र की स्थापना की गई थी और युद्ध शांति काल का ये सर्वोच्च पुरस्कार है। उसके बाद अगर हम बात करें तो इधर शांति काल का दूसरा पुरस्कार, जिसको कल द्रौपदी मुर्मू यानी कि भारत की राष्ट्रपति के द्वारा राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन में एक शौर्य सम्मान अलंकरण समारोह का आयोजन किया गया था और वहां पर जो है क्या दिए गए, तो वहां पर कीर्ति चक्र दिए गए। तो कीर्ति चक्र जो है अशोक चक्र के बाद मिलने वाला दूसरा प्रमुख पुरस्कार है जो शांति काल में दिया जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो तीसरा शांति काल में दिया जाने वाला पुरस्कार है, उसे हम कहते हैं शौर्य चक्र। तो दोस्तों आपसे पूछा जाए कि वर्ष 2023 में कितने कीर्ति चक्र मिले हैं, कितने शौर्य चक्र मिले हैं, तो आठ कीर्ति चक्र जो है प्रदान किए गए हैं और उनतीस शौर्य चक्र जो है प्रदान किए गए हैं। अशोक चक्र की अगर हम बात करें तो सैनिक और असैनिक दोनों लोगों को जो है मिल सकता है। वीरता, अदम्य साहस और महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए अशोक चक्र प्रदान किया जाता है। कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र वर्तमान में 2023 में जो है प्रदान किए गए हैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। तो कीर्ति चक्र आठ दिए गए, जिसमें से पांच मरणोपरांत दिए गए, पांच मरणोपरांत दिए गए और तीन जो है जीवित व्यक्तियों को या जीवित सैनिकों को जो है कीर्ति चक्र प्रदान किए गए। शौर्य चक्र उनतीस प्रदान किए गए, जिसमें से कुछ मरणोपरांत दिए गए और कुछ तत्कालीन समय में जीवित सैनिकों को भी ये प्रदान किए गए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि जो सैनिक सम्मान या वीरता पुरस्कार से संबंधित जानकारी है आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और PSCADDA के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।